आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
नमस्कार दोस्तों, हमारा क्वेश्चन है, बालक की विवेचना तार्किक नहीं है और यह अंतर्ज्ञान अन्तर्बोध पर आधारित न है, व्यवस्थित तर्क पर। पियाजे के अनुसार संज्ञानात्मक विकास की अवस्था कहलाती है संवेगीगात्मक काल, पूर्व क्रियात्मक काल, मूर्त क्रियात्मक काल या फिर औपचारिक क्रियात्मक काल। चलिए देखते हैं। सबसे पहले देखते हैं संवेगी गामक काल में हमारी उम्र क्या होती है, तो इसमें उम्र होती है हमारी जीरो से दो वर्ष। दूसरा है पूर्व संक्रियात्मक काल में, इसमें होती है दो से सात वर्ष। इसमें मूर्त संक्रियात्मक काल में इसमें होती है सात से ग्यारह वर्ष। और अंत में औपचारिक क्रियात्मक काल में होती है ग्यारह से अट्ठारह वर्ष या कभी-कभी उन्नीस वर्ष। तो यहाँ पे हमें पूछा गया है तार्किक नहीं है और अंतर्ज्ञान पर आधारित नहीं है, व्यवस्थित तर्क पर आधारित होते हैं कि बच्चा जब पैदा होता है तो वो संवेगी गामक काल में होता है। ये संवेगी गामक काल में तो इस समय वो अपने इंद्रियों के माध्यम से सीखता है। यहाँ पे उसका सबसे मजबूत काम उसकी इंद्रियां ही करती हैं, इंद्रियों के माध्यम से ही सीखता है। दूसरा है हमारा पूर्व संक्रियात्मक काल, इसमें बालक क्या होता है, समाजीकृत, समाजीकृत नहीं होता है, समाजीकृत नहीं होता। यहाँ पे क्या है, अपने पूर्व के संस्कारों से सीखता है जो उसने जीरो से दो वर्ष के उम्र में देखे हैं। तीसरा है हमारा मूर्त संक्रियात्मक काल, इसमें बच्चा बाल्यावस्था में पहुंच जाता है, ये है सात से ग्यारह वर्ष। इसमें बच्चा वाक्यों को बोलने लगता है और समझने लगता है। इसमें उसमें इसमें बालक में तर्क भी विकसित हो जाता है, तर्क की क्षमता भी विकसित हो जाती है। औपचारिक क्रियात्मक काल, इसमें बच्चा चिंतन कर सकता है, विश्लेषण भी कर सकता है। यहाँ पे हमारा उत्तर वो होना चाहिए जिसमें बालक की बुद्धि तार्किक नहीं है और अपने अंतर्ज्ञान पर आधारित है, अपने पूर्व ज्ञान पे आधारित है। तो हमारा सही उत्तर होगा यहाँ पे पूर्व संक्रियात्मक काल।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।